Ye Desh He Hamara.
अगर मैं आज सुधांशु जी की पार्टी की विचारधारा के विरोध में खड़ा हूं और कल मैं शामिल हो जाऊं तो मेरा क्या अस्तित्व है? इसका मतलब तो हम सब बिकाऊ माल हो गए।
जो आपके साथ विधायक गए हैं वो माल बिकाऊ था?
उसी को जीने का हक है जमाने में, जो इधर का लगता रहे और उधर का हो जाए।
पंजाब में तो आप गठबंधन नहीं करोगे, congress को कोसोगे और बाकी देश के अंदर आप गठबंधन करके जनता को टोपी पहनाओ।
आपका स्टैंड क्या है?
ये तो खिलाफ में प्रस्ताव पारित कर चुके हैं।
कानून तो आ चुका है,
दिखाइए कहाँ है कानून, कब से आ रहा है?
हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध सबके लिए कहना चाहते हैं, जिनकी लाशों पर सर रखकर आजादी थी हमने पाई, वो अब तक है खाना बदोश गम की काली आंधी छाई।
नमस्कार व्यूअर्स, मैं हूं अमीश देवगन और आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh He Hamara. कहते हैं जैसा आप कर्म करेंगे वैसा ही आपको फल मिलेगा। तो 2024 की कर्म भूमि भी सज चुकी है और दोनों तरफ की पॉलिटिकल सेनाएं आमने सामने हैं और इस सियासी महायुद्ध पर निर्णायक फैसले के लिए पचानवे करोड़ से ज्यादा वोटर भी तैयार हैं, यानी आप तैयार हैं। ब्रांड मोदी की ताकत के साथ भारतीय जनता पार्टी खुलकर एक्शन मोड में आ चुकी है और कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक कारपेट बॉम्बिंग वाले अंदाज में कैंपेन लगातार जारी है। कैंडिडेट की लिस्ट से लेकर सीएए तक भारतीय जनता पार्टी चौतरफा एक्टिव हो गई है, लेकिन दूसरी तरफ मोदी सरकार की हैट्रिक को रोकने के लिए विपक्षी खेमा भी हर दांव आजमा रहा है। देर सही सही, लेकिन मोदी के विजय रथ को रोकने के लिए विपक्षी एकता का एक चक्रव्यूह तैयार कर लिया गया है। हालांकि नेताओं की भागम भाग और अपने ही घर में छिड़े गृह युद्ध के बीच विपक्ष को लगातार झटके भी लग रहे हैं। ऐसे में बड़ा सवाल यही है, क्या 2024 की महाभारत में कृष्ण यानी देश की जनता यानी आप किसका साथ देने वाली है? तो आज जनता जनार्दन के बीच होगी देश की सबसे बड़ी राजनीतिक बहस, 2024 का मेला और bjp का खेला।
कश्मीर से कन्याकुमारी तक pm modi ने झोंकी ताकत।
इंडी गठबंधन की सरकार विकास विरोधी है, जनता विरोधी है। ये लोग जनता का हक छीनकर सरकार में मौज करने के सिवाय उनके पास कोई विजन नहीं है।
सीएए पर मोदी सरकार का एक्शन।
सीएए देश का कानून है, इसको कोई रोक नहीं सकता और हम सीएए को लागू कर कर रहे हैं।
चुनाव के पहले ध्रुवीकरण करो, ध्रुवीकरण करके समाज में तनाव पैदा करो और इसके फायदा उठाओ।
ये गलत कानून है, भारत के आइन के ख़िलाफ़ है, मज़हब की बुनियाद पर बनाया गया है। इसका मकसद एक ही है कि मुस्लिम अक़लियत को उनको तंग किया जाए।
पहली लिस्ट में bjp का बड़ा संदेश,
ये 400 पार का नारा ऐसे ही नहीं लग रहा है, ये तभी लग रहा है जब मोदी की गारंटी पर देश भरोसा कर रहा है।
हर मोर्चे पर भारतीय जनता पार्टी चुनावी मोड में आ चुकी है, लेकिन दूसरी तरफ विपक्षी गठबंधन भी देर से ही सही एकजुट दिखने लगा है। लेकिन पार्टियों की भागम-भाग और नेताओं की भगदड़ से विपक्ष को लगातार झटके पर झटके लग रहे हैं। ऐसे में बड़ा सवाल है कि क्या विपक्ष bjp की चौतरफा मजबूत तैयारी का मुकाबला कर पाएगा? आज इसी सवाल पर जनता के बीच होगी देश की सबसे बड़ी बहस।
2024 का मेला और bjp का खेला, लेकिन बहस के मुद्दे क्या है? तीन बड़े मुद्दे हैं आज की बहस के। दल दल में भगदड़ है। आगे बढ़ता हूं, कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक मोदी का यानी ब्रांड मोदी का एक बड़ा डंका बज रहा है। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक उसका फैक्टर कितना बड़ा होगा? आगे बढ़ता हूं, सियासी फायदे के लिए क्या सीए का शिगुफा एक बार फिर छेड़ा जा रहा है? जो सवाल विपक्ष उठा रहा है, जो सवाल कई पॉलिटिकल पंडित उठा रहे हैं। तो इन तीन बहस के मुद्दों के साथ आज की चर्चा का हम आरंभ करेंगे। और कहते हैं ना, आरंभ ही प्रचंड होना चाहिए, तो आरंभ को प्रचंड करने के लिए मेरे युवा मित्र यहां मौजूद हैं, जिनका जोरदार तालियों के साथ हम अभिनंदन करते हैं। और मेरे साथ आज पैनलिस्ट भी हैं और एनालिस्ट भी हैं। जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन करिए नवनिर्वाचित राज्यसभा सांसद डॉक्टर सुधांशु त्रिवेदी का। इनको बहुत बहुत शुभकामनाएं। राजकुमार भाटी प्रवक्ता समाजवादी पार्टी के नेता हैं और लोकप्रिय प्रवक्ता है, और इस बार सपा का कार्यकर्ता कार्यकर्ता कह रहा था कि अब की बारी भाटी की बारी, यानी राज्यसभा में इनकी तैयारी करा रहे थे, लेकिन जया बच्चन जी की हो गई। मेरे साथ प्रियंका कक्कड़ जी हैं, आम आदमी पार्टी के नेता हैं, प्रवक्ता हैं, उनका जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन करते हैं। रोहित अग्रवाल हैं, प्रवक्ता आरएलडी के हैं, अभी एक महीना हुआ है इन्हें एनडीए में आए हुए, तो यानी अभी एक महीना का एक्सपीरियंस इनका एनडीए का है, तो वो भी पूछेंगे कैसा रहा। और मेरे साथ दो एनालिस्ट भी हैं, तो उनका भी जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन करिए। निरंजन पोद्दार और सैयद जवाद साहब, आपका भी जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन है।
तो इस चर्चा की शुरुआत कर लेते हैं क्योंकि चर्चा बहुत बड़ी है। भाटी जी, शुरुआत आप ही के साथ करते हैं। दल दल में भगदड़ है। ये राज्यसभा चुनाव क्या हुआ, इस हफ्ते बहुत कुछ सामने आ गया। हिमाचल में congress की सरकार खतरे में आ गई, सपा को पता लग गया कि पॉलिटिकल हैसियत समाजवादी पार्टी की कितनी है। क्या आपको लगता है कि तमाम पॉलिटिकल पार्टियां, खास तौर पर विपक्षी पार्टियां, अपने कार्यकर्ताओं से दूर हो रही हैं?
मैं एक बहुत लोकप्रिय कवि हैं शिवशरण बंधु, उनकी पंक्तियों से अपनी बात शुरू करूंगा।
जी जी जी।
कि रहते रहते घर में घर हो जाते हैं, चलते चलते लोग सफ़र हो जाते हैं, राजनीति में कुछ लोगों की फितरत है, जिधर बने सरकार उधर हो जाते हैं। तो ये तो राजनीति में कुछ लोग होते हैं जो जिन्हें केवल मलाई चाहिए, जिन्हें केवल सुविधाएं चाहिए, जिन्हें केवल आराम की राजनीति करनी है।
वाह,
रा, सही राजनीति तो वही करते हैं जो विपक्ष में होते हैं। ये जो चुनाव होगा, जी जी जी,
बात आपने बड़ी खूबसूरत कही और मैं कहता हूं उसके लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए। लेकिन आपने बहुत सुंदर बात बोली, लेकिन हिमाचल में तो सरकार भी आप विपक्ष की थी, दस्तूर भी आपका था, लेकिन वो विपक्ष में चले गए तीन सौ तीन छह विधायक। अब उसको उसको लेके भी कोई कविता सुना दीजिए, सुनानी चाहिए ना।
छोटी स... <laughs> छोटी सरकार को बड़ी सरकार ने दबा लिया, और बड़ी सरकार के पास जो पावर है वो छोटी सरकार के पास है नहीं।
जी।
छोटी सरकार के पास ना तो ईडी है, ना तो सीबीआई है, ना तो इनकम टैक्स है, ना पूंजीपतियों की थैलियां हैं, ना इलेक्टोरल बॉन्ड में जो धन इकट्ठा किया गया था वो है। अब देश में हो क्या रहा है, और मैं कोई आरोप नहीं लगाना चाहता, कोई राजनीतिक, मैं ये नहीं कह रहा कि इसके लिए भारतीय जनता पार्टी जिम्मेदार है, इसके लिए सभी राजनीतिक पार्टियां जिम्मेदार हैं, सभी, कोई कम कोई ज़्यादा। सिद्धांत भी कोई चीज़ होने चाहिए और राजनीति में तो खास तौर से होनी चाहिए, विचारधारा भी कोई चीज़ होनी चाहिए।
जी। जी।
अगर मैं आज सुधांशु जी की पार्टी की विचारधारा के विरोध में खड़ा हूं और कल मैं शामिल हो जाऊं तो मेरा क्या अस्तित्व है, मेरी क्या हैसियत, मेरी क्या औकात रही फिर? इसका मतलब तो हम सब बिकाऊ माल हो गए। तो ये जो देश में चल रहा है,
जो आपके साथ विधायक गए हैं वो माल बिकाऊ था,
किसी का हमारे साथ कौन गए, हमारे छोड़ के गए हैं हम।
तो सात विधायक आपके चले गए ना bjp के खेमे में।
हाँ साथ, मैंने सोचा साथ कह रहे होगे, आपके साथ गए हैं।
जी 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 जी।
देखिए
जो आपके साथ साथ थे वो उधर चले गए हैं।
अमीश जी, देखो कड़वा सच तो ये है, अभी मेरे भाई, मैं उन्हें पहले तो मुझे राज्यसभा के लिए बधाई देनी चाहिए थी क्योंकि निर्वाचन के बाद आज पहली बार हमारे साथ शामिल हो रहे हैं, आपको बहुत बहुत बधाई, शुभकामनाएं।
जी। जी।
वो इसका खंडन करेंगे, लेकिन सच्चाई ये, कड़वा सच ये इस देश में जो सुधांशु जी की पार्टी ने, भारतीय जनता पार्टी ने जो एक परपार्टी चला दी है कि पहले तो जब वोटर लिस्ट आती है तो उनमें वोट काटे जाते हैं चुन चुन के, देख देख के, चिन्हित करके। फिर जिस दिन वोट पड़ते हैं उस दिन पुलिस खड़ी कर दी जाती है, लाठियां बजाई जाती हैं, जहां इनके असर के वोट नहीं होते वहां पोलिंग कम करा दिया जाता है।
फिर काउंटिंग में बेईमानी की जाती है, जीते हुए प्रत्याशी हरा दिए जाते हैं, फिर भी विधायक पूरे ना हो तो विधायक खरीद के सरकार बनाई जाती है, सरकार गिराई जाती है। और अगर बिके भी नहीं कोई तो फिर उनके खिलाफ मुकदमे दर्ज कराए जाते हैं, ईडी भेजी जाती है, सीबीआई भेजी जाती है, और जैसे ही वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल होते हैं उनके सारे पाप माफ हो जाते हैं, उनके मुकदमे में दो तीन उदाहरण दस सेकंड में, दस सेकंड में आसाम में ले लें, हिमंत विश्व शर्मा, यही उन्हें भ्रष्टाचारी बताते थे, आज इन्हीं के मुख्यमंत्री हैं।
ठीक ठीक है सुधा, अब नहीं नहीं उदा जी दस सेकंड दस सेकंड दस सेकंड।
आप बंगाल चले जाएं, शुभेंदु अधिकारी, उनके ऊपर आरोप थे, जांच थी, वो bjp में शामिल हो गए, मुकदमे खत्म।
जी जी जी।
अजीत पवार महाराष्ट्र में, मोदी जी एक दिन पहले, एक सप्ताह पहले कह के आए थे सत्तर हजार करोड़ का भ्रष्टाचार है, नेचुरल करप्ट पार्टी है, और वो देवेंद्र फडणवीस कह रहे थे अजीत पवार चक्की पी सिंह, चक्की पी सिंह, आज वो इनके सम्मानित उप मुख्यमंत्री हैं। तो ये जो चल रहा है, लालच भी दिखाओ, डर भी।
एक नाम आप भूल गए, अशोक चौहान का भी आदर्श घोटाले में नाम था, वो भी एक नाम है। सुधांशु त्रिवेदी, ये परिपाटी आपने चलाई है, हिमाचल में सरकार आप गिरा रहे हैं और आरोप है कि वो डायरेक्टली bjp वो सब कुछ करवा रही है। उत्तर प्रदेश में जो हुआ वो हम सबके सामने हुआ, आपके आठवें कैंडिडेट संजय सेठ चुनाव जीत के आ गए।
देखिए, अभी जो भाटी साहब ने बातें कही उसमें एक दो गंभीर बात भी थी, पर पहले मैं लाइटर नोट से शुरू करना चाहता हूं। इनके तमाम विधायक जिनके लिए अखिलेश जी कहते थे हम साथ साथ हैं, वो अब इनसे कहने लगे हम आपके हैं कौन।
जी।
तो मगर जो इन्होंने एक बात कही, एक गंभीर बात है। इन्होंने कहा कि विचारधारा के आधार के ऊपर रहना चाहिए। इन्होंने कुछ चीजें गिनाई कि कहते थे, मैं बता रहा हूं कह, जो कह दिया अभी कहा है हाल ही में। अखिलेश वखिलेश तो दो महीना पुरानी बात है, उसके बाद भी गठबंधन कर लिया। अखिलेश जी ने कहा चालू पार्टी है, वो भी दो महीने पुरानी बात है, फिर भी गठबंधन कर लिया। अखिलेश जी के लिए कहा गया, समाजवादी पार्टी के लिए congress ने कहा चिरकुट पार्टी है। तो अब यह समझ में नहीं आता है कि जो आप गठबंधन करते हैं वो किस आधार पर करते हैं, जिसके लिए कहा जाता है कि शाम होते होते सुबह की नजरों से उतर जाते हैं, इस कदर समझौतों पे जीते हैं कि जमीर ही मर जाते हैं।
बगल में रोहित खड़े हैं, बड़े बगल में रोहित अग्रवाल खड़े हैं, मैं बगल में रालोद के प्रवक्ता खड़े हैं जी।
अब सुनिए, अब सुनिए तो उसका भी इतिहास बता देना चाहता हूं। जब श्री मुलायम सिंह यादव उन्नीस सौ नवासी में पहली बार मुख्यमंत्री बने तो हक था अजीत सिंह जी को बनने का। और जो उन्होंने कहा ना कब कैसे क्या होता है, आज मैं ईमानदारी से बात कहता हूं, पुराने लोगों को बिल्कुल इसकी तस्दीक होगी। ज्यादातर विधायक अजीत सिंह जी के पक्ष में थे, पर वीपी सिंह जी उस समय जो प्रधानमंत्री थे उनको लगा कि अगर अजीत सिंह मुख्यमंत्री बन जाएंगे तो चौधरी चरण सिंह जी के बेटे हैं, उनका प्रभाव है, वो मेरे बराबर के स्तर पर आ जाएंगे। तो उन्हें लगा कि मुलायम सिंह जी को बनवा दे, हमारे चेला बन के रहेंगे। और उन्होंने ऐसा धोबी पछाड़ मारा कि वीपी सिंह जी को किनारे करके चंद्रशेखर जी के साथ चले गए। फिर चंद्रशेखर जी को झटका मारा, congress के साथ चले गए। फिर उसको झटका मारा, काशीराम के साथ चले गए। काशीराम को जो झटका मारा वो तो स्टेट गेस्ट हाउस कांड में सबको पता है, परंतु कम से कम उनकी इतनी तारीफ करूंगा कि सबको झटकते पटकते हुए दो हज़ार बारह में अपने दम पे स्पष्ट बहुमत की सरकार सपा की ले आए और उन्होंने मुख्यमंत्री बना के अखिलेश जी को दिया, वो सत्तावन पे ले आए। rahul gandhi जी के पिताजी चार सौ सीटें लेके आए, rahul gandhi जी चवालीस पे लेके आए।
चलिए आप चलिए अखिलेश जी के पिताजी उनको उनको लेकर आए rahul gandhi के पिताजी, दादी, नाना सब पॉलिटिक्स में थे। अरविंद केजरीवाल का तो कोई भी पॉलिटिक्स में नहीं था, उसके पीछे भी आप पड़ गए, बता दीजिए।
अरे अरविंद केजरीवाल जी, अन्ना हजारे उनके गुरु थे, उन्हीं को धोबी पछाड़ मार दिया उन्होंने बाद में। वो तो मतलब वो तो अद्भुत खिलाड़ी हैं। अब मैं एक बात कहना चाहता हूं जो गंभीर बात कही थी भाटी जी ने, देखिए विचारधारा की बात होती है, हम बिल्कुल दृढ़ता ईमानदारी से कर सकते हैं, तिहत्तर साल से 1951 जब से आज तक बने हैं, किसी विचारधारा के मुद्दे पे bjp ने कभी अपना स्टैंड चेंज किया हो तो बता दीजिए।
बिल्कुल नहीं बदला।
चाहे राम मंदिर हो, धारा 370 हो, हिंदुत्व हो, भारत को आणविक शक्ति बनाना हो, सारी चीजों को लेकर, अंत्योदय को लेकर, मगर अंतर क्या हो जाता है?
मैं दस सेकंड चाहूंगा केवल।
देखिए समाजवादी पार्टी थी, याद करिए एक दौर में सबसे ज्यादा पूंजीवादी और फिल्म स्टार इनकी पार्टी में आ गए थे। यहां आपको पूंजीवाद दिखेगा, परिवारवाद दिखेगा, अल्पसंख्यकवाद दिखेगा, जातिवाद दिखेगा, भाई भतीजावाद दिखेगा, नहीं दिखेगा तो समाजवाद नहीं दिखेगा। वही congress गांधीवाद की बात करती थी, ये सारे वाद congress में दिखेंगे, गांधीवाद नहीं दिखेगा। जब आप सारे अपने विचार को छोड़ देते हैं तब आपके साथ क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी आती है, और क्राइसिस ऑफ क्रेडिबिलिटी की वजह से ही अंततः जनता आपको छोड़ देती है।
जी जी,
और मैं एक, एक मतलब एक बात कह दूं, एक बहुत बड़े फिलोसोफर थिंकर ने कहा था, in politics if you have to choose between your character and strategy, character मतलब political character, then leave the strategy, be with the character, because you can survive without strategy but you can not survive without character. और मैं बताता हूं, दो सीटों की पार्टी थे, हमने सारी स्ट्रेटजी छोड़ दी, हम जनता दल से गठबंधन कर सकते थे, congress से गठबंधन कर सकते थे, कम्युनिस्ट हमने कोई नहीं किया।
that's the point.
हम दो सीटों पर राम मंदिर के साथ खड़े रहे, हम धारा के साथ नहीं चले, धारा मोड़ के 303 सीटों के साथ और राम मंदिर को भी भव्य बनाकर आए। ये होता है।
ठीक है, धारा मोड़ कर आए। एक अपॉर्चुनिटी आपके पास भी थी, एक सेकंड, एक सेकंड, मैं बिल्कुल आपको बता रहा हूं, एक अपॉर्चुनिटी आपके पास भी थी, एक नई विचारों की पार्टी, अरविंद केजरीवाल की पार्टी का जो आ, आ, जो हमने उसका एक स्वर्ण काल देखा है, उस पार्टी को डेवलप होते हुए, बनते हुए हमने खुद देखा है, लाइव देखा है।
एक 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 इंटरफेयर चाहता हूं केवल दस सेकंड का।
साल 2011, 12, 13 में जो अन्ना हजारे मूवमेंट था, इस ये देश के युवा साक्षी है। क्या आपको लगता नहीं है कि bjp ने इमरजेंसी झेली है? अगर आपको लगता है कि यह दौर इमरजेंसी का दौर है तो लेकिन आपने congress के साथ समझौता कर लिया दिल्ली के अंदर, तो आपका वोटर आप पे भरोसा क्यों करेगा? प्रियंका जी, ये बड़ा मूल सवाल है।
क्योंकि आज का वोटर बहुत इंटेलिजेंट हो चुका है अमीश जी। अमीश जी इतनी अच्छी बातें की अभी सर ने, सुधांशु सर ने यहाँ पर, उन्होंने कहा you can survive without strategy, strategy but you can't survive without character. तो वोटर को दिखता है क्या कैरेक्टर। प्रधानमंत्री मोदी ने कुछ टाइम पहले कहा था कि मधु कोड़ा और उसका परिवार जिस भी पार्टी में आ जाए, इकलौते व्यक्ति थे मधु कोड़ा जो कोयला स्कैम में कन्विक्ट हुए, वो पार्टी कभी भी भ्रष्टाचार के खिलाफ नहीं हो सकती। प्रधानमंत्री मोदी ने उनको अपनी पार्टी में ले लिया। ये कैरेक्टर है कि स्ट्रैटेजी है? प्रधानमंत्री मोदी बोलते हैं कि पंद्रह लाख रुपए अगर अकाउंट में आ जाएगा आपके, पर वो नहीं कर पाते। सबकी आपकी इनकम कम हो गई है, आप ईएमआई पे ज्यादा आ, अप, अपना लोन ही भरे जा रहे हैं, लोन की जिंदगी आप जीत रहे हैं। ये स्ट्रैटेजी है कि कैरेक्टर? आपने झूठ बोला कि पेट्रोल का प्राइस सौ के नीचे होगा, पैंतीस रुपए का होगा, पर आज सौ के पार पेट्रोल प्राइस है।
जी।
आज हमारी करेंसी अफगानिस्तान के नीचे है, एटी फाइव रुपी यूएसडी डॉलर के। ये स्ट्रैटेजी है कि कैरेक्टर? तो सारी बातें जो प्रधानमंत्री मोदी ने बोली थी वो सबका खंडन हो चुका है। आज भाजपा में कौन है? आज भाजपा में है Vyapam scam, Narada scam, Saradha scam, Waterloo scam, इस तरह इनका करप्शन खत्म हो रहा है। सारे करप्ट लोगों को अपनी पार्टी में लाके धो लिया इन्होंने। विपक्ष के पीछे ये ईडी सीबीआई छोड़ देते हैं। आज तक हमारे केस में भी हम कट्टर ईमानदार थे, हैं और रहेंगे। हमारे केस में आज तक भी एक चवन्नी की रिकवरी नहीं हुई। लॉ में ये ऐसे संशोधन कर दिए कि किसी को भी जेल में रख सकते हैं बिना अनंत काल तक, बिना सबूत के। ये एक खतरनाक सरकार है जो लोगों का
पर इसी लॉ से संजय राउत को बेल भी मिली है, इसी लॉ में बेल मिली है संजय राउत को, इंडिया गठबंधन का ही है।
बहुत टेक्निकलिटी में, अगर आपको सिर्फ एक केस की बात करनी है बहुत टेक्निकलिटी में जाना पड़ेगा। मैं आपको समझा सकती हूँ वहां बेल क्यों मिली और यहाँ बेल क्यों नहीं मिल रही, आपको वो डिस्कस करना है वो कर लेते हैं।
पर बेल इसी कानून के तहत मिली है, हाँ या ना?
नहीं, आप सुनिए ना, इसमें संशोधन कर दिया गया अमीर जी, इस कानून में संशोधन कर दिया गया जी,
नहीं, बेल इसी कानून के तहत मिली है ना। अब मेरे अब मैं अच्छा अच्छा अब मेरे सवाल का जवाब तो क्या आपको लगता है कि अब जो bjp है इस इस काल को आप क्योंकि इमरजेंसी का काल कहती हैं, bjp इमरजेंसी दो साल ब्लेटेंट इमरजेंसी, उनके तमाम बड़े नेता जेल में चले गए, वो सरवाइव कर सकते थे, आप सरवाइव नहीं कर सकते थे और आपको congress के साथ समझौता करना पड़ गया।
कर ही रहे हैं, कर ही रहे हैं, हम तो बढ़ गए।
पर आपने congress के साथ समझौता कर लिया, आपने लालू यादव के साथ समझौता कर लिया, जवाब दीजिए।
देखिए समझो, मैं आपको बताती हूँ, मैं उसका जवाब देती हूँ, पहले पहले इनको जवाब देती हूँ।
शरद पवार के साथ समझौता करा,
इन्होंने गुरु की बात की तो इन्होंने आडवाणी जी के साथ क्या किया वो सबके समक्ष है।
भारत रत्न दिया,
भारत रत्न दिया, भारत रत्न दिया
दूसरी चीज, मार्गदर्शक मंडल में भी भेज दिया, मार्गदर्शक मंडल में भी भेज दिया।
पर नब्बे साल क्यों गए आडवाणी जी? कितने लोग एग्री करते हैं कि 90 इयर्स के पॉलिटिशियन को करंट पॉलिटिक्स 88 इयर्स के पॉलिटिशियन को क्या करंट पॉलिटिक्स में रहना चाहिए?
नब्बे साल के बाद।
बताइए वो क्या कर पाएगा देश के लिए?
प्रधानमंत्री तो प्रधान
88 इयर्स के पॉलिटिक्स पॉलिटिशियन को क्या क्या राजनीति, रेगुलर राजनीति करनी चाहिए, या प्रियंका कक्कड़ को करनी चाहिए, सुधांशु त्रिवेदी को करनी चाहिए, रोहित अग्रवाल को करनी चाहिए और राजकुमार भाटी को करनी चाहिए?
क्या ये क्वेश्चन आप कैसे भी पूछ सकते हैं?
इनको करनी
क्या आपको लगता है कि एट ईयर वाले, एट ईयर वाले पॉलिटिशियन के पास ज्यादा एक्सपीरियंस होगा, उस एक्सपीरियंस को यूज करना चाहिए, तो वो छोड़ देते हैं।
करे एक्सपीरियंस को यूज।
सुनिए, आप सुनिए, मुझे बात करने दीजिए।
जी
इनकी राजनीति क्या है? चंडीगढ़ मेयर इलेक्शन किसने नहीं देखा कि कैसे इन्होंने वोटों की चोरी की? वोट चोर है भाजपा, ये वोट जीतने के लिए किसी भी हद तक जाते हैं, ये सारी अनैतिक हरकतें करते हैं। इन्होंने वोट चोरी चंडीगढ़ में की, ऑपरेशन लोटस करते हैं। अभी जो हेलीकॉप्टर चॉपर यूज हो रहे हैं वो कौन खर्चा उठा रहा है पूछ ले, वो जनता का पैसा है, वो जनता का पैसा है।
ये बता दीजिए सुधांशु जी, ये जो चौपर शर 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 करके Shimla to Panchkula, Panchkula to Shimla घूम रहे हैं, इसकी सबको बहुत चिंता है। उस हेलीकॉप्टर में ईंधन किसका डल रहा है? ये सवाल मैं नहीं पूछ रहा, विपक्ष पूछ रहा है।
देखिए, हमारे हेलीकॉप्टर तो पार्टी लेती है और पार्टी चलाती है, मगर जो कहते थे वैगन are में चलते हैं, उनका सुनिए, उनके मुख्यमंत्री जो पंजाब के हैं, उनका काफिला कैप्टन अमरिंदर सिंह से भी बड़ा है, बादल जी से भी बड़ा है, तीन दर्जन से गाड़ियों का लश्कर जर्रार चलता है और वो तो पेट्रोल जनता का फूकता है मेरे भाई, जो कहते थे कभी।
कल देख लिया सबने किसका चल रहा है सर।
अब सुनिए, अब मैं बताता हूं, प्रियंका जी ने बोला, करेक्टर जानते क्या होता, मुझे चाहिए जन लोकपाल टोपी, सत्ता में आए टोपी पहना दी इधर, अब नहीं चाहिए मुझे चाहिए।
जन लोकपाल बिल पास कर दिया सर हमने, पूरा सच बताइए,
सुनिए, सबसे शपथ भरवाया, मैं बंगला नहीं लूंगा, बंगला ले लिया, मैं गाड़ी नहीं लूंगा, ले लिया, मैं सिक्योरिटी नहीं ले लूंगा।
ए, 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 एक एक करके
इस समय भाई देखिए, मैं इसमें इनका मजाक नहीं, या तो ये बचकानी हरकत कर रहे थे या शातिराना हरकत कर रहे थे। पंजाब के मुख्यमंत्री को जरूरत है, जो भी मुख्यमंत्री होता है उसको सिक्योरिटी की जरूरत है। फिर उसके बाद बच्चों की कसम खाता हूं कि वो नहीं करूंगा, क्या कहते हैं वो, वो बदल दिया।
रिटॉर्ट करने दीजिएगा रिप्लाई।
सुनिए, और मैं कहता हूं जाके चेक करिए, 27 अक्टूबर 2013 इनका ट्वीट है अरविंद केजरीवाल जी का कि मैंने सुना है कि शीला दीक्षित जी के घर में 12 एसी लगे हैं, 15 एसी लगे हैं।
समझौता नहीं करूंगा विपक्ष के, congress के साथ।
मैंने सुना है कि बाथरूम में भी एसी लगा है। मेरा कलेजा कांप उठता है कि कौन भरता है इसका बिल, जब दिल्ली की 40 परसेंट जनता झुग्गी झोपड़ी में रहती है और उसके बाद अपने घर में एक एक करोड़ के पर्दे लगे हैं। सबसे लंबे समय विपक्ष में कौन रहा? भारतीय जनता पार्टी। कौन तोड़ पाया हमें? कोई नहीं तोड़ पाया। और आपने कहा ये साहब एक ऐसा भी कानून था इस देश में, अगर इनका प्रियंका जी कहना है तो कोर्ट को उस कानून को रद्द कर देना चाहिए। कोर्ट ने कई कानूनों में किया, rahul gandhi की सजा बहाल कर दी, हमारे इलेक्टोरल बॉन्ड वाले विषय के ऊपर भी दिया, ऐसा कैसे आप कह रहे हैं?
जी
मगर इस देश में एक कानून था, भाटी जी को निश्चित पता होगा, डीआईआर और मीसा, आपको पुलिस बंद कर ले आपको कारण नहीं बताएगी, आप जमानत की अर्जी नहीं दे सकते और आप आप कोर्ट में नहीं जा सकते, ना वकील ना अपील ना दलील, जब तक सरकार चाहेगी आप जेल में रहेंगे।
हाँ, लालू यादव ने अपनी बेटी का नाम मीसा के नाम से रखा हुआ है। जी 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 ठीक है, जवाब
अरे हम तब भी नहीं टूटे थे, टूटते वो हैं जिनके हौसले और इरादे दमदार नहीं होते।
आपके। देखिए देखिए आपके तो पार्षद भी चंडीगढ़ में टूट गए, लेकिन अब क्योंकि बार बार विपक्ष कहता है कि bjp तोड़ रही है, bjp तोड़ रही है, हाल ही में हिमाचल में हमने देखा वहां congress ने खुद congress की सरकार को कठिनाई में डाल दिया। मेरा सवाल, congress के साथ, लालू यादव के साथ, शरद राव पवार के साथ जाने की मजबूरी एक लाइन में आप बता पाए हमारे व्यूअर्स के लिए और इन दर्शकों के लिए।
अब मैं जवाब दे दूं,
आज अगर कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं बचाया आपने, आज अगर लोकतंत्र को नहीं बचाया आपने, तो ये पार्टी इलेक्शंस खत्म कर देगी।
ये लोकतंत्र बचाने के लिए है सब कुछ, ठीक है, ठीक।
बिल्कुल, ये ये पार्टी इलेक्शंस खत्म कर देगी। ये पार्टी आपके हर हर रोज पेट्रोल का पैसा सौ रुपया, दो सौ रुपया, तीन सौ रुपया होगा, कोई विपक्ष नहीं होगा।
ये तो ये तो 19 में भी बोला जा रहा था, ठीक। ये क्या मतलब, अगर एनडीए चुनाव जीत जाएगा तो चुनाव नहीं होगा रोहित भाई, अगर एनडीए चुनाव जीत जाएगा तो विपक्ष नहीं होगा, अगर एनडीए चुनाव जीत जाएगा मोदी जी के नेतृत्व में तो महंगाई बहुत बढ़ जाएगी, ये सब बातें बोली जा रही है।
ये और जोड़ दो इसमें, ये बात है एक महीने पहले जयंत चौधरी नहीं कही थी,
जी जी जी
हाँ ठीक बात है, ठीक बात है।
ये और जोड़ दो इसमें।
ये प्रियंका कक्कड़ जी आम आदमी पार्टी की नेता है ना, इनके नेता अरविंद केजरीवाल।
जी नहीं, आपको शक है? मतलब है उन्हीं की नेता है।
नहीं नहीं, मैं मैं पूछ रहा हूँ, मैं मैं क्लेरिफाई कर रहा हूँ भाई, क्लेरिफाई करना पड़ता है आम आदमी पार्टी केस में। इनके नेता अरविंद केजरीवाल हैं, वो जी जी जी
हम सर जहां थे वहीं हैं, आपके केस में वेरीफाई होता है। एक महीना पहले आप कहीं थे, अब कहीं हैं।
ये तो बात सही बोली प्रियंका जी ने, वेरीफाई तो आपके केस में करना पड़ेगा।
जी, अरे मैडम बोलने दो दो मैडम, बोलो तो, हाँ बोलने दो दो मैडम। इनके नेता
आज पता नहीं आप किसानों के साथ है
देखो
इनके
कि नहीं।
पब्लिक की ताली भी बजा रही
नेता अरविंद
आप
है, पब्लिक की ताली भी बता, बता रही है।
केजरीवाल, हाँ हाँ,
क्यों ये चौधरी चरण सिंह जी के साथ थे, उन्हीं के साथ हैं, उनको भारत रत्न देने
नहीं नहीं, एक मिनट सुधांशु
बताइए, किसानों
वालों के साथ हैं।
भाई, एक मिनट एक मिनट, इनको
के ऊपर
नहीं नहीं,
जवाब देता हूँ।
पैलेट गन चलाना ठीक है कि
ये इन्होंने
प्रियंका
नहीं?
इन्होंने गठबंधन,
प्रियंका समझ गई,
अमीश जी पहले इनसे
देखिए सुधांशु जी
स्मार्ट
पूछिए
ये बात तो सही है कि
प्रवक्ता है,
किसानों।
इन्होंने गठबंधन की अल्टा पटली करी है, मतलब वेरीफाई तो इनके आ, इनके केस में तो ये आम आदमी पार्टी तो congress के साथ ही दिख रही है, ऐसा तो नहीं है कि कोई bjp के साथ कभी दिखी, लेकिन इनके केस में वेरीफाई तो करना पड़ेगा ना।
हाँ करेक्ट, नहीं नहीं बिल्कुल बिल्कुल, नहीं नहीं, हाँ प्रियंका स्मार्ट प्रवक्ता है, प्रियंका समझ गई आगे क्या होने वाला है इनका।
जी
इनके नेता अरविंद केजरीवाल हैं, जेल में है कि बाहर हैं? भाई चेक करना पड़ता है आम आदमी पार्टी का नेता कब अंदर चला जाए। इनके नेता अरविंद केजरीवाल का बयान था, आरोप लगते ही पद से इस्तीफा देना चाहिए। आज ये क्या डिफेंड कर रही हैं कि भाई साहब कानून के अंदर चेंजेस हो गए जी, हम तो कानून की वजह से जेल में जा रहे हैं। मैडम कानून की वजह से नहीं, भ्रष्टाचार की वजह से आप जेल जा रही हैं।
नहीं सर, आपके नेता कहते हैं
आपके नेता थे
अब इनको इनको एक मिनट
कि जब से भाजपा
संजय सिंह,
देंगे, एक मिनट देंगे।
ज्वाइन की है आराम की नींद सोता
संजय सिंह कहते थे
प्रियंका जी, प्रियंका जी,
हूं।
लालू प्रसाद यादव परिवारवादी पार्टी से आते हैं, उनके साथ गठबंधन नहीं करूंगा।
प्रियंका जी, इनको
संजय सिंह कहा करते थे मुलायम सिंह यादव के बेटुआ कौन हुए, अखिलेश यादव उनके साथ गठबंधन नहीं करूंगा। राजीव गांधी के बेटुआ कौन हुए, rahul gandhi उनके साथ गठबंधन नहीं करूंगा। आज ये सब कहां है? तो स्थिति है, मुझे तो समझ में नहीं आता ये सब किस तरीके के प्राणी हैं कि पंजाब में तो आप गठबंधन नहीं करोगे, congress को कोसोगे, और बाकी देश के अंदर आप गठबंधन करके जनता को टोपी पहनाओगे।
आपके साथ।
प्रियंका, प्रियंका ये एक छोटा सा सवाल का जवाब आपको जरूर देना चाहिए जो बात रोहित अग्रवाल ने बोली। क्या आपको लगता नहीं है कि एक, एक स्टेट में अलायंस है, दूसरे में नहीं है? एक में लोकतंत्र बचा हुआ है, दूसरे में बचाने की आवश्यकता आ गई है?
नहीं नहीं, देखिए ये तो हमारे दोनों लोकल यूनिट्स को पंजाब में, लोकल, दोनों लोकल यूनिट्स को पंजाब में अलग अलग लड़ना था, हमने उनका सम्मान किया।
20 सेकेंड।
इनको क्या प्रॉब्लम है, हम अपनी पार्टीज के साथ जो भी करें।
अरे तो आपको क्या प्रॉब्लम है, हम एनडीए के साथ चले गए तो।
इनसे पूछिए, इनसे मैं भी बता दूं,
जी जी
इन्होंने कहा पंजाब में, तो इन्होंने कहा कि बिल्कुल उनकी उन, सुनिए तो
भगवंत मान ने, हालांकि भगवंत मान ने रिसेंटली एक इंटरव्यू में बोला कि congress सबसे भ्रष्टाचारी पार्टी है, अभी दो दिन पहले, ये लेटेस्ट
सारे
देखिए इसी को कहते हैं,
है।
भ्रष्टाचारी भाजपा में चले गए।
सुनिए ये इनके ऊपर वो पंक्ति, अमीश जी इनके ऊपर वो पंक्ति लागू तो पुराना गीत था ना, दिल्ली में मोहब्बत पंजाब में लड़ाई, अरे मार डाला दुहाई दुहाई।
congress, congress सबसे ज्यादा भ्रष्टाचारी पार्टी है, भगवंत मान ने बोला। जी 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 bjp जो दलों को तोड़ रही है, जो विपक्ष आरोप लगा रहा है, उस पर सपा के साथ विधायक चले गए, अभी हिमाचल में क्या हो गया है?
देखिए ऐसा है, निर्णयहीन, निर्णयहीन और रीढ़ विहीन पार्टियां जो होती हैं वो ऐसे ही करती हैं।
जी
जैसे एक बच्चा होता है ना जो ठोकर खा के गिर जाता है, उसका खिलौना टूट जाता है, कहता है वो अंकल ने तोड़ दिया, अंकल ने तोड़ दिया, तो उसी तरीके से वो देखिए ये खुद ठोकर।
अंकल ने तोड़ दिया, अंकिल आ गए हैं बीच में। भाटी जी, ये जो अंकिल की कहानी है, मतलब मैं इसको थोड़ा दूसरे तरीके से लेता हूं, ये अंकिल के चक्कर में सारा कांड हो रहा है क्या? मतलब आ, हिमाचल में अभिषेक मनु सिंघवी अंकिल के चक्कर में हो गया, यहां पर आ, जया बच्चन जी के चक्कर में पूरा बवाल हो गया। क्या आपको लगता है कि पॉलिटिकली फैसले नहीं कर पा रहे हैं? और अब आपके दो दो महासचिव और एक राष्ट्रीय सचिव ने जो बोला है वो सारा सब कुछ पटल पे है, सलीम शेरवानी, स्वामी प्रसाद मौर्य और एक और राष्ट्रीय सचिव, सात विधायक अलग हो गए हैं।
नहीं, जो सुधांशु जी के मुझे तीन बिंदुओं का जवाब देना था गंभीरतापूर्वक।
मेरे सवाल का भी जवाब सर। जी
बताइए।
एक तो इन्होंने ये बिल्कुल गलत तथ्य इतिहास का पेश किया कि अजीत सिंह जी को, अजीत सिंह जी मुख्यमंत्री बन रहे थे, लेकिन वीपी सिंह जी ने मुलायम सिंह को जबरदस्ती बनवा दिया। वीपी सिंह जी, मैं आपको बताऊं, ये सही बात है कि दो दावेदार थे, विधायकों के वोट पड़े थे कि किसको ज़्यादा विधायक जिसको देंगे उसे बनाएंगे। वीपी सिंह जी अजीत सिंह चौधरी अजीत सिंह जी के साथ थे, इस बात की ये भी तायीद कर देंगे। वीपी सिंह जी मुलायम सिंह यादव जी के साथ नहीं थे, और मुलायम सिंह यादव जी का उनसे तब से विरोध था जब वो उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री होते थे और डाकू दस्यु उन्मूलन अभियान चलाया गया था और उसमें बहुत ढेर सारे सत्तर के करीब यादवों को मुठभेड़ों में मारा गया था। नेताजी ने जब उनके खिलाफ सड़क पर संघर्ष किया था। एक तो ये आपने फैक्ट गलत बोला। दूसरा, आपने कहा कि bjp क्यों नहीं टूटती है कभी? bjp के तो जो स्टार थे नहीं सबसे बड़े, कौन जिनकी वजह से bjp खड़ी हुई है? कल्याण सिंह जी। कल्याण सिंह ने पार्टी तोड़ के अपनी अलग पार्टी बनाई थी और ये कहा था कि इस bjp को खत्म कर दूंगा उत्तर प्रदेश में। दूसरी इनकी बड़ी नेता थी उमा भारती, आडवाणी जी को धमकाते हुए मीडिया के सामने, वाजपेयी जी बैठे थे, आडवाणी जी बैठे थे, धमकाते हुए गुस्से में बाहर निकली थी, फुंकारती हुई उन्होंने भी कहा था खत्म कर दूंगा।
2005 में 2005 में।
साक्षी महाराज ने पार्टी छोड़ दी थी। आपकी विचारधारा तो न तो पूंजीवादी है न समाजवादी है, आपकी विचारधारा अवसरवादी है। आप अवसर के अनुसार हमसे हमेशा रंग बदलते हैं। आपको जब लगता है आप संविधान की शपथ लेके आते हैं, जो भी लोग चुने जाते हैं, और फिर संविधान में जो पंथ निरपेक्ष शब्द है, समाजवाद शब्द है, उन पर आप ऐतराज करते हैं, सामाजिक न्याय के विरोध में रहते हैं। आप सामाजिक न्याय की शपथ लेके आते हैं, आप हमेशा समा, सामाजिक न्याय के विरोध में रहते हैं।
जवाब जवाब, सुधांशु जवाब जवाब जवाब।
आपकी कौन सी पार्टी आदर्शों पर चलती है?
सुधांशु द्विवेदी जवाब जवाब जवाब।
इनकी सारी बातों का जवाब देता हूं।
सुधांशु जी जवाब।
देखिए, पहली बात, उस जमाने की बात का वेरिफिकेशन तो बाद में होगा, पर कम से कम इतना तो स्वीकार कर लिया कि अजीत सिंह और उनके बीच में मतभेद था और मुख्यमंत्री बनने के लिए, चलो इतना स्वीकार किया।
ये तो पार्टियों में होता है, ये तो सब पार्टियों में होता है।
जी जी।
बाकी बाकी अरे भाई अब अपने अपने टर्न पे बोलिए मेरे भाई, अपने अपने टर्न पे।
खजूरिया और हजूरिया क्या था मध्य प्रदेश में? नहीं, उसमें गुजरात में नहीं, आप बता दो, आप ये बता दो, खजूरिया और हजूरिया क्या था?
अब अरे अब मैं बता रहा हूं,
bjp के दो ग्रुप थे, दोनों में रस्सा कसी थे, दोनों विधायकों को उठा उठा के एक खजुराहो ले गए थे, एक ने राजधानी में रखे हुए थे।
अरे भाई मैं अब आप बोल रहे हैं तो मैंने डिस्टर्ब नहीं किया ना।
ठीक है, अब अब आप
नहीं, गलत तो नहीं कहा
इन्होंने कहा कि
नहीं
ना,
हमारे यहां किसी ने
नहीं, अब अब आप जवाब जवाब
फैक्ट गलत तो नहीं
पार्टी
लेते हैं, जवाब
है।
छोड़ा, सुनिए, हमारे यहां मैंने कहा हमारी पार्टी में कभी डिवीजन नहीं हुआ, और आप एक नाम भूल गए और बोल देता हूं, येदियुरप्पा जी भी छोड़ के गए थे, मगर जो जो छोड़
जवाब ले लेते हैं, जवाब ले लेते हैं।
बहुत है वो, ज्यादा समय नहीं है।
के गया सब वापस लौट के आए।
नहीं,
माननीय कल्याण सिंह जी जब वापस पार्टी ज्वाइन किए, मैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में था और उनसे पूछा गया कि आपने तो पार्टी छोड़ी थी, वापस क्यों आए? तो जानते उन्होंने कहा बोला, उन्होंने कहा मेरो मन अनंत कहां सुख पावे, जैसे उड़ जहाज को पंछी फिर जहाज पर आवे। और विभाजन क्या होता है? एक ही जनता दल था वीपी सिंह के नेतृत्व में जब 140 सीटें आई थी, अब एक जनता दल बन गया समाजवादी पार्टी, एक जनता दल बन गया आरजेडी, एक जनता दल बन गया बीजू जनता दल, एक जनता दल बन गया जेडीएस कर्नाटक में। यह होता है विभाजन, यह होता है Congress O, Congress S, Congress R, Congress U, Congress I, Congress U. तो अटल जी कहते थे congress मैं, congress तू, congress आई, congress गई। यह विभाजन होता है। बताइए कोई bjp में वर्टिकल डिवीजन हुआ? इसलिए मैंने कहा नेताओं ने कई बार छोड़ा, मैंने और ऐड करके बता दिए, और सब वापस आए क्योंकि हमारी पार्टी में सबको रियलाइज होता है जो मान सम्मान होता है।
और मुझे ध्यान में आता है जब कल्याण जब कल्याण सिंह पार्टी में वापस आए थे, उन्होंने एक पब्लिक रैली को एड्रेस कर रहे थे, उन्होंने बोला कि अब तो मेरा शव भी कमल के झंडे के साथ लिपट के जाएगा, और वो बोलते हुए वो रो पड़े थे।
मगर अब एक लाइन और कह दूं, अवसरवाद क्या होता है?
जी।
1989 में मुलायम सिंह जी मुख्यमंत्री बने bjp के सपोर्ट पे। 425 की विधानसभा में 180 जनता दल के थे, छप्पन हमारे थे, सत्तानबे congress के थे विपक्ष में। ठीक, उसके बाद गोली चलवाई, ठीक, भाजपा ने समर्थन वापस लिया, congress से हाथ मिला लिया, सरकार बन गई। उसके बाद congress को झटका दिया, चंद्रशेखर जी के साथ चले गए। उसके बाद बसपा के साथ, congress से भी गठबंधन किया, भाजपा से भी गठबंधन किया, बसपा से भी गठबंधन किया। भाई ऐसा बता दो ना, ऐसा कोई सगा नहीं जिनको हमने ठगा नहीं। अवसरवाद की बात ये लोग कहते हैं, एक पार्टी बताइए जिससे आपने गठबंधन आज तक ना किया हो।
सुधांशु जी, जब आप इस चीज की
हम्म,
ये सीएल आ रहे हैं अब
नहीं, अभी उसी पर आ रहा था मैं। आप कहते हैं अब की बार मेरे 370 पार, मुझे तो लगता है 170 पार के भी लाले हैं, लेकिन जब आपका ये, मुझे तो भारतीय जनता पार्टी के लगा, उसका रीजन
किनके 170 पार के लाले? अच्छा, क्यों
ये किसी और के लिए
बता, बता दे रहा
ऐसा क्यों लग रहा है,
बोल रहे थे,
हूँ एग्जाम।
क्यों लग रहा है
जो लाल हैं उनके लाले हैं 170 के।
अब आप, आप नहीं नहीं, अब आप देखिए आपके उत्तर प्रदेश विधानसभा में, हाँ बड़ा मुश्किल है इनके लिए।
भाई? कॉन्फिडेंस के लिए तालियां इनके, इनके कॉन्फिडेंस के लिए तालियां
अब आप देखिए अजीत सिंह, स्वर्गीय अजीत सिंह जी कहा करते थे, नारे दिया करते थे कि तख्त बदल दो, ताज बदल दो, इन झूठों की सरकार बदल दो, और पता नहीं कौन सी लाठियां पीछे भांजी गई हैं कि आज जयंत चौधरी साहब भी चले गए, हो सकता है आपको तकलीफ हुई हुई इन अल्फाजों से। दूसरी बात कह रहे हैं भाई साहब, आपके लखनऊ विधानसभा के अंदर 270 से ऊपर आपके विधायक हैं, ऐसी क्या जरूरत पड़ रही कि समाजवादी पार्टी के भी विधायक लिए जा रहे हैं, उसके बाद आरएलडी के भी लिए जा रहे हैं, उसके बाद पता नहीं कौन सा ऐसा है।
छोड़ ही नहीं रहे हैं सुधांशु जी।
और खास तौर पे विपक्ष से कहना चाहता हूं, भारतीय जनता पार्टी को वॉशिंग मशीन करना बंद करिए। अब इनको क्विक वॉश का नाम से जाना जाए, क्योंकि तुरंत इधर पार्टी ज्वाइन करी, उधर आपका क्विक वॉश, आपके ऊपर सारे खत्म हो चुके हैं।
ये क्या मतलब? देखिए ये पीड़ा, ये जो ये जो एक खड़े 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 हुई है, इनकी जो पीड़ा है ना वो बहुत बड़ी है।
क्विक वॉश है, वॉशिंग मशीन खत्म, क्विक वॉश।
इन्होंने बोला 270 विधायक, 270 से भी ज्यादा विधायक है आपके, 9 आरएलडी के भी आ गए तो 279 हो गए भाई, मेरी गिनती में गड़बड़ हो तो बताना, 279 हो गए, सात इनके भी ले लिए, दो एक एक बसपा का था वो बेचारा भी वोट दे के गया आपको।
ए, ए, सुनिए,
मतलब चाहते क्या है आप लोग? मतलब कुछ तो छोड़िए,
आ, पहले इनका फैक्ट चेक
और संत के संत, संत
गवर्नेंस के इश्यूज पे
कर दो।
के संत बने
ध्यान
बाकियों के लिए कुछ
रहेंगे।
नहीं है इनका।
तो छोड़िए आप लोग।
वसीम बरेलवी साहब का एक बड़ा मशहूर शेर है कि उसी को जीने का हक है जमाने में, जो इधर का लगता रहे और उधर का हो जाए।
हाँ बता दीजिए
ये आप जैसी पार्टी के ऊपर आज बिल्कुल फिट बैठता है कि कौन किधर का हो जाए।
यार, रोहित अग्रवाल को छोड़ेंगे नहीं ना, प्रियंका जी छोड़ रही है ना, आप छोड़ रहे हैं।
एक मिनट सुनिए,
मैं, मैं जवाब दे देता हूं।
एक एक सुधांशु जी पहले, फिर रोहित।
अब इनकी बात का पहले तथ्यात्मक आधार बता दें।
जी जी जी
स्वर्गीय अजीत सिंह जी का वो वीडियो भी अवेलेबल है, कोई जाके देख ले, जिसमें उन्होंने कहा जिस पे गाड़ी पे लगा हो समाजवादी पार्टी का झंडा, समझ लेना उसमें बैठा है कोई गुंडा। बड़ा एक डायलॉग हो गया है कि वॉशिंग मशीन, वॉशिंग मशीन नहीं, क्विक वॉश, सुनिए, वॉशिंग मशीन, क्विक वॉश।
नहीं, क्विक वॉश
ये बताइए, ए, ये बताइए सारी गंदगी की फैक्ट्री कौन है? ये काजल की कोठरी कौन सी है,
बताइए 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 बताइए
अच्छा सुनिए सुनिए,
ये तो बताओ मेरे भाई।
बताइए बताइए बताइए, कौन है गंदगी की फैक्ट्री, कौन है?
वही तो कहते हैं, सुनिए सुनिए, rahul gandhi साहब ने कहा है जो डर गया वो भाजपा के घर गया, वहां जाकर के निखर गया, और भारतीय जनता पार्टी के जाकर के, हमें यूपी से ताल्लुक है।
अरे अरे नहीं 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 नहीं, आप आप कहां से, आप आप यूपी से है ना? यूपी से।
हाँ मेरा
अरे यूपी के लोगों को तो शराबी कह रहे हैं राहुल जी, आपका तो ऐसा कुछ नहीं है चक्कर।
नहीं नहीं नहीं, सुनिए सुनिए, जो वो युवाओं, वो वो जिन वो जिन लड़कों पे, जिन बच्चों पे लाठियां भाजी गई, वो तो रोजगार का मुद्दा उठा रहे हैं।
तो फिर कहा है अब राहुल जी को क्यों कोट कर रहे हैं? अब दूसरा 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 दूसरा, ये ये इतने मैले धुलैले कौन लोग थे जो क्विक वॉश में आ रहे हैं, जो आपके कौन थे ऐसे मैले लोग, कौन है, कौन सी पार्टी में थे ऐसे मैले लोग?
देखिए भाजपा ने हर सभी पार्टियों में थे,
नहीं, ऐसे मैले लोग कौन सी पार्टी में थे?
सभी पार्टियों में
जब नाम लीजिए, नाम लेना चाहिए ना भाई,
सभी पार्टियों
बताइए।
नाम लेना चाहिए ना।
इन्होंने कहा सभी पार्टियों में मैं
एक सेकंड, एक सेकंड, खड़े होकर बोलिए, क्या एक सेकंड, एक सेकंड, सुनिए, बताइए बताइए।
कौन थे? हिमंता विश्व शर्मा थे।
सर नाम ले लीजिए आप, नाम ले लीजिए।
अरे ले रहा हूं मैं,
हाँ हाँ बोलिए बोलिए।
हाँ नाम।
हिमंता विश्व शर्मा थे, उनको लिया गया। उसके बाद ज्योतिरादित्य राव सिंधिया, उनको लिया गया, और उसके बाद अभी आरएलडी को भी लिया गया।
आरएलडी भी मैली धुलाई ली है भैया आपने ऐसा
एक लाइन कह दूं, जो डर गया वो वायनाड की नजर गया।
जी। अब तो वायनाड भी नहीं मिल रहा, अब तो तेलंगाना जाने की सोच रहे हैं वो।
अरे साहब सुनिए, पिछली बार congress के युवराज, सुनिए, 2019 के लोकसभा में congress के युवराज चुनाव हारने के बाद यूपी छोड़े थे और 2024
सब पार्टियों का कूड़ा इकट्ठा, कूड़ा घर गया।
कमल कचरे बिना कैसे खिलेगा?
के चुनाव में तो उनकी माताजी आदरणीय सोनिया जी अर्थात congress की राजमाता जी ने जंग का बिगुल बजने से पहले ही यूपी छोड़ दिया।
Ye Desh He Hamara केस एडिशन में रुकेंगे एक अंतराल के लिए, लेकिन अंतराल के उस पार मेरे युवा मित्र पूछेंगे सवाल और जोरदार होंगे सवाल, और ब्रेक के बाद जोरदार जवाब। 2024 का मेला, bjp का खेला, Ye Desh He Hamara में जारी है। तो आप देख रहे हैं वीकेंड का सबसे भरोसेमंद कार्यक्रम Ye Desh He Hamara. एक बार फिर आपका जोरदार तालियों के साथ अभिनंदन है। प्रियंका, प्रियंका देखिए, अब bjp की पॉलिटिकल तैयारी जो है वो चौतरफा है। एक तो ब्रांड मोदी है, जिस है ब्रांड मोदी नहीं है, कुछ ब्रांड मोदी नहीं है।
वोट चोरी है, वोट चोरी कर पा रहे हैं, सीबीआई ईडी हो रहा है, ईडी ईडी उनका स्ट्रॉन्गेस्ट एलाय है,
मैं तमिलनाडु की रैली देख रहा था, वहां पर इतने सारे लोग थे साउथ इंडिया तमिलनाडु के अंदर।
तो फिर चोरी क्यों की? चोरी क्यों करनी पड़ी वोटों की?
कहां पे?
इतने छोटे चुनाव में, चंडीगढ़ मेयर चुनाव में चोरी क्यों करनी पड़ी? इतने स्ट्रांग है तो वोट चोर क्यों है ये?
अच्छा, लेकिन आपको क्या लगता है, एक सेकंड, ब्रांड मोदी की ताकत है कि नहीं है, पॉलिटिकल ताकत?
पूछिए इनसे। आरएसएस ऑर्गेनाइजर कहता है कि उनका करिश्मा खत्म हो गया। इनकी इनकी किताब कहती है, मैंने इनकी किताब पढ़ी थी, वो कहती
अच्छा, आपको लगता है नहीं, आपको लग रहा है ऐसा?
अच्छा
है
आपको लग रहा है?
मतलब आरएसएस को ही
क्योंकि एक एक सेकंड, एक
आरएसएस
पढ़ती हैं आप।
सेकंड, एक सेकंड, आपको आपको लगता है कि ब्रांड मोदी का करिश्मा खत्म हो गया?
ऑर्गेनाइजर ने कहा, आपको लगता है कि लोग चोर के लिए वोट करेंगे, चोरों के लिए वोट करेंगे?
अगर करिश्मा खत्म नहीं, अगर आपको लगता है खत्म हो चुका है, तो आपको congress के साथ अलायंस क्यों करना पड़ा दिल्ली के अंदर? लास्ट टाइम आप अकेले चुनाव लड़े थे जी, इस बार अलायंस इसलिए करना पड़ा क्योंकि आपको लगता है कि 2019 से ज्यादा ताकतवर नरेंद्र मोदी आज है।
आ, इसमें तो हम तो काम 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 हमें पता है कि भैया इतनी बड़ी मशीनरी है, 9000 करोड़ तो इनके पास इलीगल फंड है, ये तो सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया, 9000 करोड़ तो किसी और पार्टी के पास नहीं है, ठीक है, तो लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, ये तो हमें पता ही है कि चोरी कर सकती है ये पार्टी, वोट चोर।
जी। जी ठीक है, ब्रांड मोदी के ऊपर जो अपनी बात रखना चाहे वो आप, आप, आ, हाथ खड़ा करे और अपनी बात को रखे।
एक मिनट, एक बात कहूं, एक जवाब देना चाहता हूं इनको।
मैं मौका मैं आपको मौका दूंगा सर। ब्रांड मोदी के ऊपर कोई हाथ खड़ा करके अपनी बात रखना चाहे, आप आप निरंजन जी, ब्रांड मोदी, आपको लगता है कश्मीर से कन्याकुमारी तक ब्रांड मोदी है या नहीं है?
देखिए अमीश जी, इस चीज का सबसे बड़ा प्रमाण यह है कि एक दूसरे के धुर विरोधी एक ही पाल पे आ रहे हैं। जब कहते हैं ना कि जब एक पाल पे सारे के सारे पशु आ जाए तो ये समझ लो दूसरी पाल पे शेर है। जिस तरीके से आज अगर अरविंद
कौरवों और पांडवों की लड़ाई है, दुष्ट है, बड़ी संख्या में है ये।
कौरव और पांडव की लड़ाई है।
नहीं नहीं को, को, कौरव कौन हुए फिर?
नहीं मैडम, आम आदमी पार्टी को कौरव मत कहिए,
कौरवों में ढेर सारे
फिर कौरव तो आप ज्यादा हुए, ज्यादा
कौरव मत बोलिए।
महारथी थे, पांडवों में एक अर्जुन था,
ज्यादा संख्या तो आपके पास है, फिर कौरव तो आप।
लेकिन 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 लेकिन
एक अकेला पर भारी।
कौरव एक अकेला थकेला थकेला हो चुका है, चालीस घटक दल चाहिए।
देखिए, लेकिन लेकिन ये बहुत अच्छी बात बोली कौरव और पांडव वाली। लेकिन देखिए कौरव और पांडव पे एक ही इंसिडेंट मुझे ध्यान में आता है। कौरव में धृतराष्ट्र, सबको आपको पता होगा, धृतराष्ट्र जो थे वो दुर्योधन को राजा हर हाल में बनाना चाहते थे।
नहीं नहीं सर सर सर, नहीं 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 सर सुनिए, कौरव वहां एक दुर्योधन था युवराज जो लड़ाई हार गया था, इसके
जी
सर सत्ता में थे,
बाद भी उसकी माता गांधारी लगी हुई थी किसी प्रकार मेरे युवराज को सत्ता मिल जाए। आज के युग में मैं दर्शकों के विवेक पे छोड़ता हूं कि वो समझ ले कि वो दुर्योधन कौन है।
उसके बाद उसके बाद पांडवों को पांडवों को हराना था
और उस दुर्योधन की खास बात क्या थी सुनिए, उस दुर्योधन से विदुर कहते हैं कि जो धर्म की शिक्षा तुम्हें दी गई वही युधिष्ठिर को दी गई, तुम्हें समझ में नहीं आता क्या धर्म है क्या अधर्म है। तो दुर्योधन कहता है जानामि धर्मम नचमे प्रवृत्ति, धर्म क्या है मैं जानता हूं पर धर्म में मेरी प्रवृत्ति नहीं है। वो कहता है जानामि अधर्मम नचमे निवृत्ति, अधर्म क्या है ये भी मैं जानता हूं पर उससे मेरी निवृत्ति नहीं है।
क्या?
देखिए, शिवरात्रि का पर्व आ रहा है और बम बम बोल रही है काशी।
वैसे एक मैं इनका जवाब अमीश जी,
कोई बनारस जाता है तो उससे महादेव दिखते हैं, कहते हैं ना जिसकी जैसी दृष्टि होती है वो दिखते हैं। कोई बनारस जाता है तो उसको शराबी दिख जाते हैं। ये अपनी अपनी विवेक है, अपना अपना विमोचन है, इसके ऊपर मैं कुछ नहीं कहना चाहता, क्योंकि बनारस में, काशी में तो विश्वनाथ दिखते हैं।
प्रियंका जी की एक बात का जवाब अमीश जी।
ब्रांड मोदी और उसके साथ साथ नरेंद्र मोदी जिस तरह से काम कर रहे हैं और कश्मीर से कन्याकुमारी है, देखिए आप बेशक पॉलिटिकली नरेंद्र मोदी का विरोध करते हो, लेकिन कुछ चीजें तो हैं जिसने मोदी को मोदी बना दिया है।
पैसा जहां धनबल होगा, जहां मीडिया तंत्र होगा, वहां तो ब्रांड बन ही जाता है, क्योंकि हमें भी मार्केटिंग पता है किस हिसाब से होती है। मोदी की अगर ताकत है अमीश भाई, तो आप बताइए नीतीश कुमार के साथ फिर से इन्होंने गठबंधन कर लिया।
जी जी जी,
आ, आप आप कह रहे हैं कि भाजपा लगातार करप्ट लोगों को भर रही है, तो आप ही के अलायंस में लालू यादव जी हैं जो कि कन्विक्टेड करप्ट हैं, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
बहुत बढ़िया सवाल, बहुत बढ़िया सवाल। लालू यादव भी आपकी क्या अलायंस में है, कन्विक्टेड है,
देखिए मधु कोड़ा प्रधानमंत्री मोदी खुद बोले कि इनके परिवार, मधु कोड़ा को जो भी लेगा कोयला स्कैम का मधु कोड़ा या उसके परिवार को, वो पार्टी भ्रष्टाचारी होगी, ये प्रधानमंत्री मोदी ने बोला।
पर लालू यादव का जवाब मैडम, मैडम ईमानदारी से तो ले लेता हूं मैं जवाब, लेकिन आप लालू यादव पे तो बोलिए।
और इन्होंने क्यों, इनसे क्यों नहीं लोगे मधु कोड़ा का, इनसे क्यों नहीं लोगे मधु कोड़ा का? प्रधानमंत्री मोदी ने बोला, सजा हो गई ना, मैं आ गई ना, आ गई ना, मधु कोड़ा के उनकी वाइफ आ गई ना।
मधु कोड़ा आए हैं कि इनकी पार्टी में? कि कैसे कैसे उनकी वाइफ आ गई।
ने कहा प्रधानमंत्री,
प्रियंका जी आप कह रही है कि अगर किसी के पति ने करप्शन करी है, हस्बैंड ने करप्शन करी है, तो उसकी सजा उसकी वाइफ को भी मिलनी चाहिए, उसको भी किसी पॉलिटिकल पार्टी को भी मिलना चाहिए।
मैंने नहीं कहा, मोदी जी ने कहा।
मैं लालू यादव के बारे में सवाल पूछा गया, लालू यादव पे, लालू यादव पे, लालू यादव पे।
सुनिए सुनिए सुनिए, मोदी जी ने कहा। क्यों क्यों मोदी जी ने कहा वो सुनाएंगे हम आपको, आप यही रखिएगा, भागिए मत, भागिए मत,
अच्छा, मधु कोड़ा ने जब करप्शन किया किसके समर्थन से मुख्यमंत्री थे?
अब मुख्तार अंसारी के भाई
भागिए मत।
congress, जेएमएम और आरजेडी।
सपा में है, अफजाल अंसारी, आप आप अर्ज अर्ज करिए, अर्ज करिए।
कुछ अर्ज करना चाहता हूं, इन्होंने कहा कि अपराधियों के ऊपर, तो मैं बताना चाहता हूं, आप बच्चों सब जाके चेक कर
बृजभूषण जनता पार्टी
एक
लीजिएगा।
बताएगी अपराधियों के ऊपर।
एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, आखिरी दौर, आखिरी दौर है चर्चा का।
एक बहुत बड़े समाजवादी, देखिए एक बहुत बड़े समाजवादी कवि हुए आदम गोंडवी, पक्के समाजवादी थे, परंतु बाद में उन्होंने देखा समाजवाद में जिस ढंग से अपराधी तत्व आने शुरू हुए, तो उन्होंने आदम गोडवी जी ने एक शेर लिखा समाजवादियों के लिए कि काजू भुना है प्लेट में, विस्की गिलास में, उतरा है राम राज्यों विधायक निवास में। और आगे की लाइन उनकी मेरी नहीं, पक्के समाजवादी हैं तस्कर हो या डकैत। उन्होंने कहा पक्के समाजवादी हैं तस्कर हो या डकैत, कितना असर है खादी के उजले लिबास में। ये तो आप ही के नेता की कहानी, आप ही के नेता की
मैं भी सुना दूं,
अरे सुना दो, सुना दो, ये तालियां भाई, ये ये वाला जो है ये जबरदस्त होगा।
जबानी।
आदम जी की केवल दो ही पंक्तियां पढ़ी सुधांशु जी ने।
आगे वाली आप बता दो।
आदम जी ने बहुत कुछ लिखा है। ये गरीबी से हमारी फैसला कुन जंग थी, फिर कहां से बीच में मस्जिद और मंदिर आ गए, जिनके चेहरे पर लिखी थी जेल की ऊंची फसील, रामनामी ओढ़ के संसद के अंदर आ गए। कल तलक जो हाशिए पर भी नजर आते न थे, आजकल बाजार में उनके कैलेंडर आ गए। और जिनको सच कहना सुनना और देखना भाता नहीं, कुर्सियों पर वो आज वो ही बापू के बंदर आ गए।
भैया बापू के बंदर किसके लिए बोल गए मेरे भाई? और जिस जमाने में आदम गोडवी ने लिखा था हम सत्ता में नहीं थे,
कौन है कुर्सी पे? कुर्सी पे कौन? लेकिन एक एक मैं आपकी बात का जवाब देना
हाँ
हम सत्ता में नहीं
चाहता
जी जी जी,
थे, आप थे, बापू के बंदर आ गए।
हूं। अमीश जी ने दस दस बार एक शब्द यूज किया अमीश जी ने, मोदी ब्रांड, मोदी ब्रांड।
जय हो, जय हो, जय हो, बापू के बंदर आ गए।
मेरा निवेदन है इसे ठीक कर लें आप, इसमें से आर डिलीट कर दें। मोदी बैंड है, ब्रांड कुछ नहीं है। मोदी बैंड, बस बैंड बजता है चारों तरफ।
बैंड है, मतलब बैंड बजता है, ठीक है, ठीक है जी जी
अब बताएं मोदी ब्रांड क्या है? देखिए पहली बात तो मैं कहना चाहूंगा कि मोदी ब्रांड वो है कि उत्तर प्रदेश में हमारी दस सीटें थी, उत्तर प्रदेश छोड़ के भागे नहीं, आके बनारस से चुनाव लड़े, तिहत्तर सीटें।
जी
यूपी में हमारी सैंतालीस सीटें थी, सवा तीन सौ सीटें। इतिहास की धारा बदल दी मोदी जी ने, तीस साल के बाद पहली बार स्पष्ट बहुमत। इसलिए ब्रांड ब्रांड बहुत छोटा शब्द है, मोदी जी युग प्रवर्तक महापुरुष है।
जी, ब्रांड छोटा शब्द है, ओके ओके। मोदी ब्रांड के ऊपर, मोदी ब्रांड के ऊपर, लेकिन मोदी ब्रांड जो है वो है, लेकिन साथ में राम मंदिर भी है, साथ में अब सीए भी आएगा, क्या करिएगा?
मोदी जी की एक स्पीच भी सुनाने दीजिए।
370 हटा चुके हैं, ये यूसीसी ला चुके हैं उत्तराखंड के अंदर, क्या करेगा ये? और मोदी, नरेंद्र मोदी ने बोला है कि इस बार जब मैं 2024 में आऊंगा तो इससे और बड़े काम करने के लिए आऊंगा।
अमीश भाई, चुनाव आ गए और बड़े बड़े जुमले छा गए। और मोदी जी नहीं नहीं नहीं, नहीं अरे जुमला था, नहीं नहीं अच्छा
अरे इनने मत बोला करिए जुमले, आपने राम मंदिर जुमला बोला बना दिया, 370 जुमला बोला हटा दिया।
दो करोड़ रोजगार बोला था, सबको दिला दिया, किसानों की आय दो गुनी करने का वादा करा था, दिला दिया।
जहां से rahul gandhi सांसद है वहां एपीएमसी एक्ट है क्या? नहीं है। काला कानून लागू है केरल में, मगर क्यों नहीं बोलते? बोलिए, अगर हैसियत हो तो जवाब दीजिए।
तभी तो आपको लाए थे, आप ही नहीं कर पाए।
नहीं है, एपीएमसी एक्ट है ही नहीं।
ब्रांड मोदी और ब्रांड राहुल, आपका आपका विश्लेषण क्या है?
आज की तारीख में कहा क्या हो रहा है, कुछ लोग साठ में से बावन चुनाव चुनाव हारने वाले को जननायक घोषित करने की कोशिश कर रहे हैं, और जो जिसकी विनिंग सत्तासी परसेंट यानी कि सत्तावन।
अरे rahul gandhi फिट है इसीलिए हिट है।
rahul gandhi फिट है इसलिए हिट है, कमा कमाल कर रहे हो भाई आप।
और क्या देखा, अरे और क्या कमाल है, कमाल है rahul gandhi की फिटनेस।
मतलब आपको अगर अगर इन हालात में भी अगर इन हालात में भी rahul gandhi किसी को हिट देखे दिखे दिख रहे हैं तो कोई क्या कर सकता है?
अरे जिसने चार हजार
इस पे बताइए क्या कहा जा सकता है कि बर्बादियों का शोक मनाना फिजूल था, मैं बर्बादियों का जश्न मनाता चला गया। rahul gandhi फिट है।
ये तो आप करते
जी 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 जी, लेकिन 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 लेकिन
congress के पीछे
हैं।
देखिए देखिए ये ये बात देखिए, ब्रांड मोदी वो है, ब्रांड मोदी वो है जिसके उत्तर प्रदेश में सात राज्यसभा कैंडिडेट जीत सकते थे और आठवें का चांस था, आठवें को जितवा दिया।
ये भाजपा करती है, मैन्युफैक्चरिंग डाउन, एफडीआई डाउन।
हिमाचल प्रदेश में congress का कैंडिडेट क्लियर कट जीत सकता था, ब्रांड राहुल वो है जिसको उन्होंने हरवा दिया। खुद सोच के देखिए कहां पे कौन खा खड़ा है, ये बात सोचनी होगी। सोचिए, बंगाल के अंदर दो सीटों की दरकार के लिए congress लड़ रही है, आम आदमी पार्टी की सेकंड फिडलर होकर दिल्ली के अंदर लड़ रही है, उत्तर प्रदेश के अंदर नकारते हुए नकारते हुए समाजवादी पार्टी ने टिकटें सौंपी।
अमीश जी, अमीश जी एक फैक्ट कहना चाहूंगा जो नई पीढ़ी को जरूर समझ
सोचिए क्या हश्र हो गया congress पार्टी का। रोहित अग्रवाल, एक सब, एक सवाल है, अगर सब कुछ सही हो रहा है, सब कुछ सही हो रहा है, तो आपको यूसीसी, सीए की क्या आवश्यकता है अब?
देखिए, एक बात अमीश भाई पहले समझनी पड़ेगी हमें कि 75 साल में से 60 साल congress ने राज किया और आज 80 करोड़ लोगों को 5 किलो राशन पे निर्भर होना पड़ रहा है और सबसे ज्यादा इनको दर्द होता है 80 करोड़ लोगों को 5 किलो राशन, क्योंकि ये आधा पेट रखना चाहते हैं देश की जनता को, ताकि देश की जनता भूख के आगे सोच ही ना पाए। ये युवाओं के रोजगार की बात करने का इनको कोई हक नहीं है। देश के कैपिटलिस्ट को गाली दोगे 11 लाख करोड़ रुपए का, तेलंगाना में जाके अदानी के साथ करार कर लोगे, उस पर आवाज नहीं निकलेगी मुंह, मुंह से, और देश के कैपिटलिस्ट को गाली दोगे दिन रात पानी पी पी के, और रोजगार की बात करोगे तो रोजगार क्या विदेश का कैपिटलिस्ट आके तुमको देगा? सीए एनआरसी के अंदर
सुधांशु त्रिवेदी, सुधांशु त्रिवेदी, आप, आप कह रहे हैं कि ब्रांड मोदी है, आप कह रहे हैं कि हमारी बहुत अच्छी तैयारी है, लेकिन यूसीसी की जरूरत क्यों है, सीए की जरूरत क्यों है? अब हो रहा है कि CA first week of March में आएगा,
बता रहा हूं, बस दो लाइन में बता देना चाहता हूं। देखिए साहब, हाँ अभी बता रहा हूं, आप पूरी बात होने दीजिएगा।
सीए क्यों? जी।
जो लोग कहते थे कि राम मंदिर में रामलला कहाँ है, ये साबित करना पड़ेगा, जहां विराजमान है वहां से नहीं मानेंगे। कागज दिखाओ, सबूत दिखाओ, 500 साल पुराने कागज दिखाओ। वही लोग आज कहते हैं कि हम जहां विराजमान है मान लो, कागज मत मांगो हमसे। तो मुझे लगता है कि इस पे वो पंक्ति याद आती है कि रामचंद्र कह गए सिया से ऐसा कलयुग आएगा कि रामलला तो कागज देंगे, बाकी कोई ना दिखाएगा।
जी, लेकिन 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 सीए की बात जो अब अब हो रही आ रही है कि गृह मंत्रालय नोटिफिकेशन लेके आ सकता है, समाजवादी पार्टी का क्या स्टैंड है उसके ऊपर?
जो शुरू से हमारा स्टैंड था वही स्टैंड।
क्या?
सीए तो कानून पास हो गया, लेकिन सीए की पहली बात तो जरूरत नहीं थी, दूसरे सीए संविधान विरोधी कानून है।
प्रियंका
संविधान विरोधी है, मनमोहन सिंह ने बोला है, असम की सरकार ने पास करके दिया है, वहां की केरल की सरकार ने पास करके दिया, फ्लोर ऑफ द हाउस पे लीडर ऑफ the opposition के रूप में
Priyanka Priyanka Priyanka
देखिए
मनमोहन सिंह
प्रियंका प्रियंका,
फिर से हवा में बातें, ड्राफ्ट दिखाइए, उसके बाद ही चर्चा कर पाएंगे।
ने बोला है।
पर उनको बोलिए, मेरे को पढ़ने तो दीजिए, तब बताऊंगी स्टैंड।
आप क्या कह, आपका स्टैंड क्या है? नोट नोटिफिकेशन
ये तो खिलाफ में प्रस्ताव
पढ़ने दीजिए मुझे,
आएगा, कानून तो आ चुका है,
पारित कर चुके हैं।
दिखाइए कहाँ है कानून, कब से आ रहा है, नोटिफिकेशन आ रही है।
नोटिफिकेशन आ गया, आ चुका है सीए, सीए के ऊपर।
आ, मैं सीए पे सिर्फ ये कहना चाहूंगा कि जिन लोगों ने विभाजन की भारी कीमत चुकाई थी वो आज तक वो पीड़ा सह रहे हैं। अटल जी की एक पंक्ति थी जो सीए के लिए जो लोग तड़प रहे हैं वहां पाकिस्तान और बांग्लादेश में, सारे रिलीजियस प्रोसिक्यूशन वाले हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध सबके लिए कहना चाहते हैं कि जिनकी लाशों पर सर रखकर आजादी थी हमने पाई, वो अब तक है खाना बदोश, गम की काली आंधी छाई। तो उनके ऊपर छाई हुई गम की आंधी को छुपाने के लिए, और अगर ये कह रहे हैं संविधान विरोधी, मैं बताना चाहता हूं सितंबर 1947 में महात्मा गांधी का बयान है कि जो जो लोग आना चाहेंगे उन्हें आने देना और भविष्य में आने देना भारत की जिम्मेदारी होगी।
फिर चले गए पीछे।
मैं आपको एक नहीं दिन दर्जनों गिना सकता
लेकिन एक बात तो
अभी
हूं।
सत्य है कि सीए के लिए देखिए देखिए इस्लामिक मुल्क कई सारे हैं।
जो है उनके घरों पे बुलडोजर चला रहे हैं आप।
इस इस पूरे देखिए मैं बार बार बोलता हूं कि हिंदू एक ऐसा अभागा है जिसका कोई मुल्क नहीं है, सिख एक ऐसा अभागा है जिसका कोई मुल्क नहीं है, पूरी, पूरी दुनिया के अंदर कोई मुल्क नहीं है।
और मैं एक लाइन और कहना चाहता हूं,
हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, जैन खासतौर पर, और हिंदू और सिख, ये लोग कहां जाएंगे? इनका मुल्क तो एक हिंदुस्तान ही है। अगर इनको ना नागरिकता मिलती है तो आपत्ति क्या है?
आपने कहा कि एक अभागा हिंदू ऐसा जो किसी मुल्क में जगह नहीं, कई कई लाख हिंदू तो अमेरिका में रहते हैं, कई लाख कनाडा में रहते
नहीं, उसका कोई देश नहीं है उसका,
जिसका कोई देश नहीं है,
हैं, अरब देशों में उन्हें नागरिकता भी मिल रही है।
जिसका कोई देश नहीं है। सर क्रिश्चियन का देश है, इस्लामिक्स का देश है, बौद्धों
जो नागरिकता देंगे, सुनिए, इस तरह की
एक हिंदू देश बताइए, बताइए एक हिंदू देश।
का देश है, एक हिंदू देश बताइए, एक हिंदू राष्ट्र बताइए पूरी दुनिया के अंदर।
ज्यादा हिंदू छोड़ के जा रहे हैं भारत
मेरे
मैं नहीं नहीं इसमें कोई, इसमें इसमें अगर आप बताइए ना, है कोई, है कोई राष्ट्र,
को,
देखिए, मैं इसका भी जवाब देता हूं।
कोई हिंदू राष्ट्र है? किसी ऑडियंस के पास पता हो, पैनलिस्ट को पता हो तो बताइए, कोई है कोई दुनिया
आज
अच्छा, और
में?
हिंदू
और सुनिए, मुस्लिम
आज
राष्ट्र छोड़ के क्यों जा रहे हैं?
मेजॉरिटी वाला एक सेकुलर राष्ट्र बताइए।
हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल
आज दुनिया आज
अरे सुनिए, मुस्लिम मेजॉरिटी वाला एक सेकुलर राष्ट्र बताइए।
बता देंगे, बता देंगे।
दुनिया आज कोई धार्मिक राष्ट्र सरवाइव नहीं कर पा रहा है, सब पिछड़ते जा रहे हैं। जो संविधान सम्मत और लोकतांत्रिक देश हैं वो ही आगे बढ़।
हाँ, बहुत अच्छी बात कही है।
नेपाल के नागरिकों ने खुद वोट करके नेपाल को धर्म विरोधी राष्ट्र से हटा के संवैधानिक राष्ट्र बनाया।
सऊदी और यूएई को भी कर देना चाहिए।
आप ये लोगों के अंदर जो उन्माद भरते हैं, हिंदू राष्ट्र हिंदू राष्ट्र, इस देश में किसी हिंदू को क्या परेशानी है?
तो एक मुस्लिम राष्ट्र बताइए जो लोकतांत्रिक हो पूरी तरीके से, एक पूरी तरीके से लोकतांत्रिक मुस्लिम राष्ट्र बताइए, बताइए पूरी तरीके से बताइए।
कैसे? इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया है, इंडोनेशिया में रामलीला होती है, राम को पूजा जाता है, गरुड़ा एयरवेज है वहां, गरुड़ा एयरवेज है।
हाँ, इसीलिए है, इसीलिए है मेरे भाई।
लेकिन लेकिन क्योंकि आखिरी राउंड है, मैं सीटों के बारे में आपसे जानूंगा एक एक लाइन के अंदर। इंडिया अलायंस की आप दोनों डिसाइड करके बता दीजिए कितनी सीटें आएंगी। मैं एनडीए की सुधांशु से पूछ लेता हूं, आप बता के टोटल बता दीजिए कितनी सीटें आएंगी इंडिया अलायंस की पूरे देश में। सुधांशु त्रिवेदी, एनडीए का नंबर क्या होगा आपकी राय में?
हमारा तो कहीं कोई शक ही नहीं है, bjp 370 के पार और एनडीए 400 के पार।
आपका आपका
सारी मशीन
जो या तो झूठे होते हैं या जिनके कोई तिकड़म होती है, केवल वो संख्या बता पाते हैं।
वही बता सकते हैं, बाकी तो
चुनाव में संख्या कोई नहीं बता सकता। हम ये कह सकते हैं हम जीत के आएंगे।
पर अखिलेश जी ने बताई थी।
अरे अखिलेश जी ने 403 में 400 बताई थी, 403 में 400 बताई थी।
नहीं, या तो या तो झूठे होते हैं, या तो झूठे होते हैं या तिकड़म करते हैं, वो
अच्छा, वो झूठे थे, तिकड़मी थे।
चलिए जी जी जी, आप एनडीए
संख्या बताते हैं।
अरे वो वो अगड़म
की संख्या, एनडीए की संख्या, फाइनल वर्ड,
देखिए मे, मेरा सीधा सीधा सा मानना है कि
बगड़म थे, तिकड़म नहीं थे।
संख्या संख्या
एनडीए की संख्या साढ़े तीन सौ पार।
एनडीए की संख्या साढ़े तीन सौ पार, और यू यूपीए इंडिया अलायंस की संख्या
चोरी करके, मैनिपुलेशन करके।
इंडिया जो है पूर्ण बहुमत की सरकार।
पूर्ण बहुमत की सरकार। देखिए इंडिया गठबंधन के साथ
अच्छा, राहुल का है, कहां से लड़ेंगे राहुल सरकार, बताइए।
तेलंगाना चलिए, मैं देखिए चर्चाएं आगे और होती रहेंगी, चुनाव का माहौल है और ये डेमोक्रेसी का सबसे बड़ा पर्व है, इसलिए मैं सब व्यूअर्स आपको बोलता हूं कि इसको एंजॉय करिए, इसे महसूस करिए, वाद विवाद भी करिए, लेकिन लेकिन झगड़ा मत करिए, पॉलिटिकल झगड़ा करिए लेकिन लड़ाई झगड़ा मत करिए, ये मेरा कहने का मतलब है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, आप सबका, मेरे युवा मित्रों का बहुत बहुत धन्यवाद इस खास कार्यक्रम में जुड़ने के लिए, आज के इस विषय पर बेबाकी से अपनी राय को रखने के लिए। मुझे उम्मीद है कि इंडिया गठबंधन की इस समय दिक्कत यह है कि वो सीट नहीं बता पा रहे क्योंकि उन्हें पता नहीं है कि कहां से लड़ना है और कहां से नहीं लड़ना। नमस्कार और आप सबको धन्यवाद।